लोगडाउन में हर बर्ग को आहद किया है और वियपार बर्ग भी इससे एक खासा प्रभावित हुआ है लोगडाउन के दरान हमिरपुर के प्रतिस्टित शौपिंग कॉंपलेक्स में दो दर्जिन से ज्यादा दुकानदारों के किराय को माफ किया है लोगडाउन में रोशन शौपिंग कॉंपलेक्स के सभी दुकानदारों का किराया माफ कर शौपिंग कॉंपलेक्स के मालिक ने निसाल कायम की है क्योंकि छोटे से शहर हमिरपुर में इस तरह लाखो रुपए का किराया माफ करना चर्चा बना हुआ है बहीं दुकानदारों का लोगडाउन का किराय माफ किया है और इसके चलते पूरे शेहर में चरजा की जा रही है परदीद कुमार ने लोगडाउन के चलते दुकानदारों की दुकाने नहीं खुलने पर ये फैसला लिया है जिसकी सभी सरहना कर रहे हैं शौपिंग कॉंपलेक्स के दुकानदार न उन्हों ने जिस टाइम लॉकडाउन हुआ था तो शॉप्स खुली नहीं पूरी मार्केटी बन थी। काफी प्राउलम आई इसमें लेकिन किराया जो हमारा माफ कर दिया गया प्रदीव जी के दौरा इसमें हमें बहुत से उग मिला इस बात से। दुकांदार नबनीत सिंग ने बताया कि लोगडाउन के दौरान कॉंप्लेक्स के सभी दुकांदारों का किराय माफ किया गया है और इससे दुकांदारों को भी काफी रहत मिली है क्योंकि पहले ही दुकांदार मंदी के दोर से गुजर रहे हैं। चाहिए है बड़ी अच्छी पहल जो उनकी तरफ से रहे क्यूंकि सारा कंपलेक्स एक मिनना बिल्कुल लॉक्डाउन रहा था स्थानी निवास सी, शगुन का कहना है कि शॉपिंग कंपलेक्स के माले के द्वारा बहुत बड़ी कदम उठाया है और इसी तरह से शहर में दूसरे दुकानदार मालिकों को भी अपने किरायदारों के लिए इसी तरह किराय माफ करने के लिए काम करना चाहिए स्वरंकार प्रदीब कुमार का कहना है कि लोगडाउन लगा हुआ था और सभी घरों में कैत थी इसलिए लोगडाउन का किराय माफ किया गया है उन्होंने बताए कि करीब 40 दुकानदारों का किराय माफ किया है और इसमें अधिकतर रेडिमेट शूज ब्यूटी पार्लर है सारे घर पे क्या थे सारे तो एक मिन्हे कराय मने उसका है मिलकोल माफ कर दिया है उसे निया गर्या में इसमें यह दो दर जने सम्दों दुकने सिति इस और पहनतिस दुकने अधिकतर दूक अनने रडिमेट की है सालोन है, कर्मेक्सरी, दूसरा, मिक्स दुकरने है, सारी दुकरने है, अंदर है, कराया लंसम साड़ेक तीन लाक रवे करीव कराया था, उसे ज्यादा है बनेगा।